हिजाब मामले पर दसवें दिन चली सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने याचिकाकर्ताओं से और साथ ही कर्नाटक सरकार से कई सीधे सवाल किए। कोर्ट ने सीधे सवाल करते हुए ये भी कहा कि जब सरकार ये कह रही है कि किसी भी मॉल में या कहीं बाहर अगर कोई लड़की, कोई छात्रा हिजाब पहनती है तो इससे किसी को कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन स्कूल के परिसर में या क्लास में उसके हिजाब पहनने पर पाबंदी है। कोर्ट ने सीधा सवाल किया कि किसी मॉल में अगर कोई लड़की सिर ढकने के लिए हिजाब पहनती है तो वो उसका बुनियादी अधिकार में शामिल होता है, यानी मौलिक अधिकार है, लेकिन क्या स्कूल की दहलीज पर आते ही क्या उसके मौलिक अधिकार खत्म हो जाते हैं? साथ ही कोर्ट ने यह भी कहा कि जब वो कहीं बाहर है तो उस समय उसका अधिकार है और वो जब स्कूल में आते ही वो अधिकार कैसे खत्म हो सकते हैं? कोर्ट ने सीधा सीधा सवाल पूछा कि सरकार ये बताए कि जिन स्कूलों में ड्रेस कोड नहीं है, कोई यूनिफॉर्म नहीं है, वहां के लिए आप क्या आदेश देंगे? सरकार ने पैंतरा बदलते हुए ये कहा कि अनुशासन की बात है और अनुशासन को लागू करने के लिए जरूरी।
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बैठी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल के बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरका परस्तों की फ़िरका परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन शैतानों की शैतानियत से, इन फ़िरका परस्तों की फ़िरका परस्ती से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर शर से, अल्लाह हर आबाद से आप लोगों को महफूज रखे। आप लोगों की जल्द से जल्द तंग नज़री ख़त्म हो जाए और हमारे देश में अमन अमान क़ायम हो जाए। ख़ास कर हम जो मुसलमानों के साथ जो ज़्यादती हो रही है, जो तिरछी आंख से देखा जा रहा है, और अल्लाह हमारे मसाजिद की, हमारे इबादतगाहों की हिफाजत फ़रमाए, आमीन। बहरहाल कैफ मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, एक ख़बर कर्नाटक से की जो हिजाब को लेकर एक मुस्कान ने जो आवाज़ उठाई थी, अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद जो बढ़ावा दिया गया, जिस तरीके से दौर चला उसका, जो सारी दुनिया में थू-थू हुई, हर तरफ प्रोटेस्ट किया गया, हर तरफ इनकी खिंचाई हुई, हर तरफ इनकी औकात दिखाई गई, वो कहीं जाकर सुप्रीम कोर्ट तक चले गया। अब सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीमो ने ख़ास कर कर्नाटक की सरकार को आड़े हाथ लिया, कर्नाटक की सरकार से कुछ सवालात किए जो कि जवाब देने में नाकाम रही सरकार। अब सवालात क्या किए मैं ये बता दूं आप लोगों को। सवालात ये किए गए कोर्ट की तरफ से, जज चीफ जस्टिस ने ये सुप्रीम कोर्ट से के जो बेंच बैठी थी पांच जजों की, उन्होंने ये सवाल किया, जब तुमने मॉल के ऊपर, जब मार्केट के अंदर, जब शॉपों के अंदर जब उसके ऊपर हिजाब की पाबंदी नहीं है, हिजाब पे कोई रोक टोक नहीं है, हिजाब के लिए जब नहीं रोका जाता, नहीं बोला जाता, तो सिर्फ कॉलेजेस या स्कूल्स के लिए ये चीज़, ये जहनियात, ये गंदगी तुम्हारी क्यों है? ये सवाल किया आ, सुप्रीम कोर्ट के चीफ चीफ जस्टिस ने सर कर्नाटक सरकार से, जो कि जवाब घुमा फिरा कर देने में मसरूफ़ रहे। ये लोग सही तरीके से जवाब नहीं दिए। सवाल ये ये किया गया हिजाब का, जवाब दिया गया यूनिफॉर्म का। यूनिफॉर्म की बात करते रहे। फिर उसके बाद चीफ जस्टिस ने कहा कि हमने सवाल किया है आपसे हिजाब को, नकाब को, बुरखे को लेकर। बहरहाल आप लोगों को ये बता दूं, सौ सौ बातों की एक ही बात, ये लोग अपने मकसद में, अपनी गंदी साजिश में, गंदी सोच में नाकाम हो चुके हैं। और सुप्रीम कोर्ट ने एक अच्छा फैसला ये किया है मुसलमानों के हक में। ये हालांकि ये सुनाया सुनाया जाने वाला है मंडे के दिन, क्योंकि यूनिफॉर्म का भी अभी चल रहे हैं कुछ सवालात कोर्ट ने किए हैं वहाँ की सरकार से। ये लोग जवाब देने से जवाब तो दे रहे हैं, लेकिन तोड़ मोड़ के इधर से नहीं इधर से फिरा के हम आते बोल रहे हैं, वो ऐसा कोर्ट नहीं मानता, कोर्ट हरगिज नहीं मानता। लेकिन अगरचे जहां तक मेरा मानना और समझना है, यूनिफॉर्म के हद तक अगर से ये लोग अगर से कुछ बोल रही है सरकार, तो एक आने सच भी है, सही भी है, वो सोचा जा सकता बगैर बहस के भी। और को, ये कोर्ट से ये साफ तौर पर सुप्रीम कोर्ट से ये अहकामात तो तकरीबन जारी हो चुके हैं। भला निहायती जो फैसला है वो जो है सो मंडे तक टाल दिया गया है। इसीलिए टाला गया क्योंकि यूनिफॉर्म का अभी नहीं हुआ, दोनों एक साथ मिलाकर देने वाला है सुप्रीम कोर्ट जजमेंट अपना। लेकिन तकरीबन नकाब और हिजाब को लेकर, बुरखे को लेकर जो लगा ले, लगाए जा रहे थे अटकले, वो तकरीबन साफ हो चुके हैं। इनकी गंदी नज, गंदी सोच, तंग नजरी ये खुल के सामने आ गई है। इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने जो सुनानी थी वो अच्छे तरीके से इनको सुना भी दी है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। अगरचे ऐसे ही सुप्रीम कोर्ट ईमानदारी से काम करते रहा, अगरचे जो लोगों का भरोसा उठ गया था सुप्रीम कोर्ट को लेकर बाबरी मस्जिद के मामले में, वो दोबारा वापस आ सकता है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट से बड़ी अदालत तो हमारी नहीं होती, वो एक अदलिया का एक आखिरी फैसला होता है जो कि हर किसी को मानना पड़ता है, गस्म आले हर चीज़ का। हालांकि आप लोगों ने देखा जो फैसले गलत भी किए गए थे वो, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का जब नाम आ गया, जब बात आ गई तो खामोशी इख्तियार करनी पड़ी, क्योंकि ये रूल्स है, इसको फॉलो करना पड़ता है एक देशवासी होने के नाते। दूसरी बात मैं आप लोगों को ये बता दूं, अभी जो कर्नाटक की सरकार है, छह सवालात किए चीफ जस्टिस ने, कोई सवाल का जवाब ये लोग हिजाब को और बुरक़े को लेकर सही नहीं दे सके। अब मॉल में पाबंदी नहीं है कहते, मार्केट में पाबंदी नहीं है कहते, हॉस्पिटल्स में ड्यूटी करे तो पाबंदी नहीं है कहते, और कौन से भी मिनिस्ट्री के अंदर हो या मॉल के अंदर हो या शॉपिंग सेंटर में हो, वहां पे कोई पाबंदी नहीं है हिजाब को और बुरक़े को लेकर। सिर्फ हिजाब को और बुरक़े को लेकर कॉलेजेस और स्कूल में है। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये कह दिया, अगरचे बुरक़े के ऊपर तुम लोग बात भी करते हैं तो बुरक़ा पहन के तो कोई क्लासों में नहीं बैठा जा, नहीं बैठते, कम से कम वहां पे एक स्टोर के वैसा बनाओ ताकि अपना बुरक़ा स्टूडेंट्स तालिब इल्म जो मुसलमान है वो वहां पे रख दे के अपने यूनिफॉर्म में अंदर घुसे। अंदर घुसने के बाद, गेट क्रॉस कर लेने के बाद, अंदर आने के बाद एक स्टोर के वैसा बनाओ। ये सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को, वहां की गवर्नमेंट को ये बात बताई, जो कि बहुत अच्छी बात है। ये ये बात के ऊपर हम भी कुछ नहीं बोल सकते, यानी सौ आने ये बात सच है। रही बात हिजाब को लेकर जो गंदगी इनके जहनों में थी वो तकरीबन ख़त्म हो चुकी है, और सही तरीके से इनकी ये औकात दिखानी बहुत ज़रूरी थी जो दिखाई गई, और इसमें एक सतह तक कामयाब भी हुए, जो कि बहुत अच्छी बात है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन हम मुसलमानों के लिए, क्योंकि काफ़ी बेचैनी सी छाई जा रही थी कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला क्या होगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट अक्सर मुसलमानों के अगेंस्ट फैसला देने में माहिर था। इन तकरीबन दो साल से जो फैसले किए गए तकरीबन बरअक्स गए मुसलमानों के। <coughs> लेकिन पहला ये फैसला था कि हक बजानिब करार दिया गया। सपोर्ट नहीं बोलूँगा कि मैं मुसलमानों की सपोर्ट करे या मुसलमानों की तायीद में बोले, लेकिन ये ज़रूर कहूँगा कि अच्छा फैसला है, ये सही फैसला था। अब इसको लेकर जीसीसी में भी अटकलें लगाए जा रहे हैं और सारे देश के अंदर भी जहां पे भी गंदी साजिशें रची जा रही थी नकाब को और बुरक़े को लेकर, अब एक हद तक ख़त्म हो जाएगी, एक हद तक ख़त्म हो जाएगी। जहां पे ये गंद मचाया गया था कर्नाटक में, अब वहां पे खुद ये चीज़ जब लागू हो जाएगी, ये कानून पास हो जाएगा कि ये गंदगी नहीं कर सकते तुम लोग, ये तुम्हारी जहनीत तुम्हारी पागलपने की निशानी है, तुम दिमागी बीमार है, अपना इलाज कराओ।
अपना इलाज कराओ बेहतर। जब सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट अगर से कह देगा तो ये सारे देश को मानना पड़ेगा। इसलिए तकरीबन इनकी गंदगी ख़त्म हो जाएगी। रही बात यूनिफॉर्म की, इंशाल्लाह उसके ऊपर बहस होना कल का दिन बाकी है, जुम्मे का दिन बाकी है। उसके बाद हफ्ता और इतवार छुट्टी है, मंडे के दिन इसका और उसका मिला के जजमेंट कोर्ट जजमेंट दे देगा कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट ये जजमेंट दे देगा, फैसला दे देगा, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। जो मैं आप लोगों को एक मिनट और दस सेकंड की क्लिप भी रखा हूँ ताकि आप लोग भी वो सुने आज तक की, ताकि ये बहुत कम देखने को मिलता है, बहुत कम सुनने को मिलता है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। बहरहाल मुनज़्ज़म रहिए, मुत्तहिद रहिए, अपनी सफ़ों में इत्तेहाद बरकरार रखिए, नमाज़ों की पाबंदी करिए, माँ बाप की खिदमत करिए, बड़ों के अहकाम पे अमल करिए और अपने इस भाई को भी दुआओं में याद रखिए। जज़ाकुमुल्लाह खैर। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।